पुरोना वाइरस के दौर में स्कूल खुलने चाहिए या नहीं खुलने चाहिए परिक्षाएं होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए इस पर हमारे देश में भी बहस चल रही है और पूरे दुनिया में भी बहस चल रही है और यही जानने और समझने के लिए संयुक कि दुनिया के करीब 43 प्रतिशत स्कूलों में बच्चों के लिए साबुन से हाथ धोने की सुविधा नहीं है दुनिया के करीब 24 प्रतिशत स्कूलों में हाथ धोने के लिए ना तो पानी उपलब्ध है और ना ही साबुन है जबकि 19 प्रतिशत स्कूलों में पानी तो उपलब है लेकिन साबून नहीं है यानि दुनिया के हर 5 मैंसे 2 स्कूलों में साबून से हाथ दोने की सुविदा बच्चों के पास नहीं है जो कुरोना से बचने के लिए बहुत जरूरी है इस रिपोर्ट में ये भी लिखा है कि दुनिया के 42 प्रतिशत सेकंडरी स्कूल्स और 56 प्रतिशत प्राइमरी स्कूल्स में हाथ दोने की उच्चत सुविदा नहीं है कुरोना महामारी की वज़े से पूरी दुनिया में स्कूलों को बंद करना पड़ा जिससे 190 देशों में 150 करूर से ज़्यादा चातर प्रभावित हुए है स्कूलों के इस रिपोर्ट के मताबिक अगर हाथ दोने की उच्चत विवस्ता किये बिना स्कूल दोबारा खुल दिये गए तो इससे दुनिया भर में करीब 82 करूर बच्चों के कुरोना महामारी से संक्रमित होने का खत्रा है इन मैंसे सबसे ज़्यादा करीब 30 करूर बच्चे सब सहारा अफरीका में हैं करीब 12.5 करूर मध्धे और दख्षणी एशिया में रहते हैं जिन मैंसे 9 करूर से ज़्यादा बच्चे अकेले भारत में रहते हैं जो स्कूलों में साबून और पानी से हाथ दोने की अब जब भी सरकार स्कूल खूलने का फैसला लेगी तो हर स्कूल को ये सुनिशित करना पड़ेगा कि बच्चों को साबून से हाथ दोने की विवस्ता हो ताकि वो बहुत जल्दी जल्दी समय समय पर अपने हाथ साफ करते रहें लेकिन सवाल यह है कि स्कूलों में ऐसी सुधा उपलब्द करवाने के लिए भी क्या हम कोरोना वाइरस जैसी महामारी का इंतजार कर रहे थे और अगर ऐसा है तो क्यों कर रहे थे यूनिसेफ की ये रिपोर्ट ऐसे वक्त में आई है जब भारत समय दुनिया के कई देशों में ये विचार चल रहा है कि स्कूलों के अंतिम दो हफ्तों में पूरे अमेरिका में 97,000 से जादा बच्चे कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं यानि अमेरिका ये गलती कर चुका है उसे स्कूल नहीं खोलने चाहिए थे लेकिन उसने स्कूल खोल दिये और अब वहाँ पर बच्चे बड़ी मात्रा में संक्रम दे दी है जहां ये डर अब सच साबित हो रहा है क्योंकि बड़ी संक्या में वहाँ पर बच्चे अब करोना से संक्रमित हो गए हैं अमेरिका के राज्य जॉर्जिया में 3 अगस्त से स्कूल दोबारा खोले गए थे जिसके बाद से अब तक 200 से जादा चात्र और शिक्षक करोना पॉजिटिव पाई गए हैं इसकी वज़े से वहां स्कूल तो खोल दिये गए लेकिन सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क पहने जैसे नियमों का पालन नहीं किया गया जिसकी एक तस्वीर इस समय हम आपको दिखा रहे हैं ये तस्वीर जॉजिया के डैलिस में एक स्क की थी जिसे स्कूल प्रशासन ने बाद में इस चात्र को ही सस्पेंट कर दिया तो ये स्कूल की हालत है अमेरिका की और अगर आपने भारत में भी खुल दिये तो भारत से भी आपको ऐसी ही तस्वीर देखने को मिलेंगी ये तस्वीर दर्शाती है कि कोरोना वाइरस से ब परिक्षाएं रद की जा चुकी हैं या स्थगित की जा चुकी हैं ऐसे में JEE और नीट की परिक्षा देने वाले चातर भी परिक्षा स्थगित करने की लगातार मांग कर रहे हैं सुप्रीम कोट में दोनों प्रविश परिक्षाओं को स्थगित करने के लिए याची कायं भी दायर की गई थी चात्रों का ये कहना है कि स्थितियां सामाने होने के बाद ही परिक्षा कराई जाए जे-ई-ई-मेन की जो परिक्षा है इस बार 2020 की वह 1-6 सितम्बर तक होगी जिसके लिए इस बार 11 लाख चात्रों ने registration करवाया है, जबकि NEET की परिक्षा 13 सितंबर को 90 जिसके लिए 16, 6 लाग चातरों ने आवदन दिया है अब जरा सूचिए कि 13 लाग चातर जब परिक्षा देने की लिए आएंगे यद दूसरी जो NEET की परिक्षा है, 16 लाग चातर जब परिक्षा देने की लिए आएंगे तो इस बात की क्या गैरन्टी है कि वहाँ पर लिए आज हमारा सरकार से कहना है कि बहुत सोच समझ कर ये फैसला लें कि उन्हें इन परिक्षाओं को आयुजित करना है या भी इन्हें और कुछ दिनों तक कुछ महीनों तक सगित कर दिया जाए